तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज हम बात करेंगे Crypto Market के बारे में, क्या कुछ सिचुएशन है आज और क्या कुछ अपडेट्स आ रही हैं, सारी अपडेट आपके साथ कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और मार्केट को अगर आप देखेंगे, what a recovery, मतलब अगर आप रिकवरी देखेंगे मार्केट की, क्योंकि कल ही सीपीआई डेटा आया और सीपीआई डेटा के अगले दिन मार्केट ऐसा परफॉर्म कर दे तो कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर हम कहेंगे बुलिश मार्केट इस टाइम पे हमको देखने को मिल रहा है, क्योंकि 18,100 डॉलर तक जो है लेवल बिटकॉइन के चले गए थे। 8.2% सीपीआई डेटा आया, 8.3% पिछली बार था, थोड़ा सा उससे कम आया, ठीक है, 8.1% एक्सपेक्टेड था। तो ज़्यादा चीज़ें ना बढ़ी हैं ना घटी हैं, मतलब ठीक ठीक आई हैं, इसलिए मार्केट पे ज़्यादा वॉलेटाइल हमको नहीं देखने को मिला। तो थोड़ा गैप होता ना अगर, या चीज़ें ज़्यादा कम आ जाती तो मार्केट और अच्छा चला जाता, या चीज़ें ये जो नंबर है बढ़ के आ जाता अच्छा खासा तो फिर मार्केट डाउन चला जाता। लेकिन ठीक ठाक नंबर आए, मार्केट ने खुद को संभाल लिया और क्या ही संभाला है, मतलब 19,800 पे बिटकॉइन के लेवल आ चुके हैं। जी हाँ, 19,800 पे बिटकॉइन आ चुका है। ये एक बहुत बड़ी बात है कि सीपीआई डेटा के दिन ही, क्योंकि कल हमको रात में ही रिकवरी देखने को मिल गई थी, 19,000 तो रात को ही टच कर लिया था बिटकॉइन ने, और मॉर्निंग होते होते 19,800 तक भी आ गया है और 943 बिलियन डॉलर पे पूरा Crypto Market आ चुका है और 3% जो है मार्केट ग्रीन में चल रहा है। अगर हम बिटकॉइन के लेवल की बात कर लें, अभी 20,000 को टच नहीं कर पाया, 20,500 का जो लेवल है ना वो एक इम्पॉर्टेंट लेवल है। अगर उस लेवल को ब्रेक कर दिया, क्योंकि 20,400 तक गया था नेक्स्ट पिछली बार भी और वहाँ से रिजेक्शन मिला, तो अगर 20,500 को तोड़ता है और वहाँ पे होल्ड करता है ऊपर जाके, है ना, तो सिचुएशन आगे और अच्छी देखने को मिल सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वहाँ से रिजेक्शन मिला है 2-3 बार हमको। तो अभी काफ़ी अच्छी रौनक मार्केट के अंदर हमको देखने को मिल रही है आज के दिन, है ना। 19,800 पे आ चुका है और 18,300 के लेवल्स जब सीपीआई डेटा आया और 19,000 अपने हाई के ऊपर बिटकॉइन चल रहा है, 3.7% बिटकॉइन का प्राइस इंक्रीज हुआ है, जो मार्केट का किंग है। अगर हम यहाँ पे चार्ट की बात कर लें तो एक सीधा आपको बुर्ज खलीफा दिखेगा। नीचे जाने के बाद एक ऐसा बुर्ज खलीफा बनाना, वो भी मार्केट के किंग का, वो कहीं ना कहीं गजब की बात है, क्योंकि सीपीआई डेटा के नेक्स्ट डे कभी भी आपने ऐसी चीज़ नहीं देखी होगी, मार्केट ने इतनी बढ़िया रिकवरी दिखा दी। ठीक है, अगर नंबर कम आता तो मार्केट बुलिश जा सकता था, लेकिन ठीक ठाक नंबर आया, फिर भी मार्केट ने जो है रिकवरी फटाफट दिखा दी।
और कहीं ना कहीं मार्केट में प्रेशर भी उसी चीज़ का था दो तीन दिन से जो हम देख रहे थे, है ना। अब कोई प्रेशर नहीं है, अब सीपीआई डेटा आ चुका है तो अब मार्केट जो है अपनी फॉर्म में आ चुका है, अपने रंग में आ चुका है। पूरा ग्रीन मार्केट है, थर्टीन थर्टी वन पे जो है यहाँ पे इथीरियम चल रहा है। B N B coin two seventy five, zero point fifty dollar पे, X R P Ripple six percent ये भी ऊपर गया है। कार्डानो zero point thirty eight, three percent ये भी ऊपर है। सोलाना थर्टी वन पे आ गई है, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेवन डॉलर तक भी ये चली गई थी, टू पॉइंट फाइव परसेंट ऊपर है। डॉज कॉइन zero point zero six zero पे two point eight percent, Polkadot six point two five, ये फाइव पॉइंट एट थ्री तक भी चली गई थी। जो, जो, जो डिप का लेवल कल लोगों ने बाय किया अच्छा खासा, वो अब सब अच्छे प्रॉफिट में चल रहे हैं। shiba inu खुद आपको पाँच ज़ीरो के साथ मिल रहा था, जिन लोगों ने उस लेवल पे बाय किया होगा तो अब shiba inu उस ज़ीरो हटा चुका है फिर से, है ना। और अगर आप देखोगे पॉलीगॉन मैटिक बारह पे बना हुआ है, थर्टीन पे डाई है। और shiba inu ने फिर पावर दिखा दी अपनी और फ्लिप कर दिया ट्रॉन को, जो ट्रॉन फोर्टीन पे आ गया था और 5.84 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप हो चुका है shiba inu का। अगर हम shiba inu की बात करें, zero point five time zero ninety three eighty five का लो, ये लो लगाया कल जब सीपीआई डेटा आया है ना, लेकिन उस लेवल से इस लेवल पे आ चुका है। Zero point four time zero ten sixty three की जीरो प्राइस आ चुकी है फोर ज़ीरो के साथ, है ना। तो काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पे जिन लोगों ने बाय किया वो अब अच्छे प्रॉफिट में होंगे ज़रूर। और सेवनटीन लाख एटी सिक्स थाउजेंड लोगों ने इसको ऐड कर लिया वॉच लिस्ट में। फाइव परसेंट shiba inu ऊपर चल रहा है और टेन सेवेंटी वन का हाई है। इसके अलावा अगर हम चार्ट पे नज़र मारें shiba inu के, तो एक बुर्ज खलीफा shiba inu ने भी लगाया है यहाँ पे। सभी ने बड़ी फास्ट रिकवरी दिखाई है Crypto Market ने, ठीक है। कुछ हाई लगाए हैं shiba inu, अपने हाई पे ही चल रहा है अभी। और अगर हम यहाँ पे ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात कर लें तो 209 परसेंट तक जो है ट्रेडिंग हो रहा है इस टाइम पे, बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग हो रही है। काफ़ी अच्छा वॉल्यूम भी आया है लास्ट 24 आवर में, है ना। और 5.84 बिलियन डॉलर का जो मार्केट कैप है, 5.8 बिलियन का, वो यहाँ पे मार्केट चल रही है अभी shiba inu की। तो मार्केट के अंदर एक रौनक हमको आज देखने को मिल रही है। देखते हैं बिटकॉइन का प्राइस 20,500 को इस बार तोड़ पाता है या नहीं तोड़ पाता। तो शुरुआत करेंगे हम shiba inu की बर्निंग से। shiba inu की लास्ट ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर आवर की बर्निंग की बात करें, 70 मिलियन टोकन्स जो है यहाँ पे बर्न हुए हैं। 70 मिलियन टोकन्स चले गए हैं सप्लाई में से बाहर, जिसकी वजह से shiba inu का बर्न रेट 250% तक जो है यहाँ पे बढ़ चुका है, ठीक है। तो ये कुछ बर्निंग का रिपोर्ट कार्ड है लास्ट 24 आवर का। आपको पता होगा कि chiliz एक ऐसा कॉइन है मार्केट के अंदर जिसका पिछले 2-3 महीने से चार्ट जो है ऊपर की तरफ आया है। मैं ये नहीं कह रहा काफ़ी ज़्यादा ऊपर आया है, लेकिन धीरे धीरे ही सही ऊपर ज़रूर आया है और अभी थोड़ा करेक्शन भी chiliz के प्राइस में देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आप देखो chiliz सोशल मेंशन जो है hit highest level in the last 90 days, can Chiliz price be as a hot.
तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में जो टूर्नामेंट शुरू होने वाला है जिसका अपडेट हमने आपको दिया है, ठीक है, तो थोड़ा chiliz पे फोकस करें क्योंकि chiliz के जो सोशल मेंशन है वो हाईएस्ट लेवल तक आ चुके हैं। मतलब पिछले अगर हम 90 डेज़ का डेटा देखें, ठीक है, तीन महीने के अंदर प्राइस भी बढ़ रहा है, सोशल मेंशंस भी बढ़ रहे हैं, सोशल एक्टिविटी भी बढ़ रही है chiliz coin की। नेक्स्ट अपडेट है top 10 cryptocurrencies at risk from G20 summit 2022 regulation. तो आपको पता है G20 Summit होने वाला है, क्रिप्टो रेगुलेशन होने वाला है, the G20 cryptocurrency regulation around the corner है ना, बिल्कुल। और ये जो है जल्दी आपको G20 Summit देखने को मिलेगा। And the idea of regulating cryptocurrency goes against the very nature of digital asset. तो यहाँ पे जो है क्रिप्टो रेगुलेशंस आ सकते हैं, है ना, और आने भी चाहिए क्योंकि हर जगह बात भी हो रही है, अब एडॉप्शन हो रहा है, रेगुलेशंस की बातें हो रही हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ देखें, expert believe that the most affected due to regulation would be the top crypto project in the next in this context, and the G20 nations are coming up with a set of strict crypto regulations. अगर आप देखो 2022 के अंदर बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, टेरा लूना का क्रैश हुआ है ना, इसके साथ साथ बहुत सारे हैक हुए, बहुत सारे यहाँ पे अगर आप देखो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म दिवालिया भी हुए एक तरह से, जिन्होंने विड्रॉल्स को बंद किया, डिपॉजिट को बंद किया, है ना। तो इस बियर सीजन के अंदर बहुत सारी चीज़ें हुई हैं और हो सकता है G20 नेशंस कोई ऐसा यहाँ पे स्टेप लें कि स्ट्रिक्ट क्रिप्टो रेगुलेशन देखने को मिले। तो इसकी वजह से रिस्क कौन सी टॉप 10 क्रिप्टो करेंसीज पे हमको देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पे बिटकॉइन है, shiba inu और डॉज कॉइन भी इस लिस्ट में है, इथीरियम है, टेरा लूना क्लासिक ऑब्वियस सी बात है, लूना क्लासिक पे तो होगा ही। इसके अलावा सोलाना भी इस लिस्ट में है, रिपल है, XRP Ripple, app coin, Stellar और डिसेंट्रलैंड, ये कुछ टॉप 10 करेंसीज हैं, है ना, और at risk from G20 summit 2022 regulation. तो अब क्या कुछ होता है G20 Summit के अंदर, क्या कुछ यहाँ डिसीजन लिया जाता है, जो भी अपडेट आएगा हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है मेटामास्क की तरफ से, काफ़ी अच्छा अपडेट है। MetaMask to let US users buy cryptocurrencies directly from their bank account. तो बिल्कुल मेटामास्क ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा अपडेट दिया अपने यूएस यूजर्स को, अमेरिका के जो यूजर्स हैं। और now MetaMask users in the US will have an easier way to purchase their crypto thanks to its integration with ACH। तो बिल्कुल अच्छी बात है, मेटामास्क के ज़रिए जो है आप सीधा पेमेंट कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट से, है ना। We make payment faster and safer for MetaMask user. और सीधा सीधा जो है आप क्रिप्टो खरीद सकते हैं। यूएस के जो मेटामास्क के यूज़र हैं वो डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट करके जो है क्रिप्टो खरीद सकते हैं मेटामास्क से। नेक्स्ट अपडेट है Coinbase listing trigger near 350% surge for the little known alt coin. तो देखो, जब भी किसी बड़ी एक्सचेंज पे किसी कॉइन की लिस्टिंग होती है ना, मैं ये नहीं कह रहा सभी कॉइन्स पे अच्छा इंपैक्ट देखने को मिलता है, लेकिन जो कॉइन काफ़ी बड़ी एक्सचेंज पे लिस्ट हो रहा है, पहली बार हो रहा है, है ना, काफ़ी टाइम के बाद हो रहा है और उसके अंदर पोटेंशियल है कि लिस्टिंग के बाद वो अच्छा कर सकता है। डिपेंड करता है कौन सा कॉइन है, कितना उसका मार्केट कैप है, क्या उसके फंडामेंटल्स हैं। लेकिन कॉइन बेस की लिस्टिंग हुई है एक कॉइन की, और ये जो कॉइन है इसका नाम है ज़ीरो ज़ीरो टोकन। जी हाँ, ज़ीरो ज़ीरो प्राइस ज़ीरो नहीं है, टोकन का नाम है zero zero and the little known alt coin. जब भी ये लिस्ट हुआ है कॉइन बेस के ऊपर, अगर आप देखोगे यहाँ पे zero zero token is now live on Coinbase. और जैसे ये लिस्ट हुआ कॉइन, काफ़ी अच्छा प्राइस इसका इंक्रीज हुआ है। हम प्राइस भी देखेंगे, करंट प्राइस क्या चल रहा है, है ना। तो इस कॉइन का जो नाम है वो ज़ीरो ज़ीरो टोकन है। और अगर आप देखें zero zero token is the decentralize is the governance token of the zero zero decentralize autonomous organisation. तो अभी इस पूल्स कॉइन का जो है यहाँ पे इस ज़ीरो ज़ीरो कॉइन का जो प्राइस है वो क्या चल रहा है, तो आ गए हम इसके करंट चार्ट के ऊपर। अभी ये चल रहा है फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का, वन डे का इसका चार्ट है, सत्रह ट्वेंटी थ्री परसेंट के करीब जो है इसका प्राइस डाउन गया है वन डे के अंदर, मतलब लास्ट ट्वेंटी फोर आवर के अंदर। अगर हम यहाँ पे देखें सत्तर रुपये से ये सीधा सीधा आया है, कहाँ पे फिफ्टी वन तक आया है, फिफ्टी रुपीज़ तक आया है, लेकिन अभी फिफ्टी सिक्स पे चल रहा है इसका लेवल। और अगर हम वन वीक का चार्ट देखें तो गजब की परफॉर्मेंस है। सिर्फ कॉइन बेस की लिस्टिंग से इस कॉइन ने क्या गजब की परफॉर्मेंस दी है, पूरा नाइन हंड्रेड एंड टू परसेंट है ना। अगर आप देखो तीस रुपये पे चल रहा था, थर्टी रुपीज़ से लेके वन थर्टी सिक्स रुपीज़ तक इसने अपना जो है हाई लगाया है, है ना। तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है इसने अपने होल्डर्स को। और अगर आप इसका ऑल टाइम चार्ट देख लोगे तो ज़्यादा कोई मूवमेंट अभी नहीं है, लेकिन हाँ कॉइन बेस की लिस्टिंग ज़रूर हुई है, उससे काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिला है और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया है जिन्होंने ज़ीरो ज़ीरो टोकन में इन्वेस्टमेंट किया होगा लिस्टिंग से पहले। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे जी एम एक्स कॉइन की। बैक टू बैक लिस्टिंग इस कॉइन की हो रही है। जैसे ही Binance का यहाँ पे लिस्टिंग का अपडेट आया, Binance लिस्टिंग जिस कॉइन की हो जाती है उसके बाद तो लिस्टिंग्स की बाहर लग जाती है उस कॉइन के लिए। तो new listing G M X get listed on KuCoin, और जी एम एक्स यू एस डी टी का जो पेयर है अब कूकॉइन पे भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। फोर्टीन अक्टूबर मतलब आज से ही जो है ट्रेडिंग यहाँ पे शुरू हो जाएगी जी एम एक्स कॉइन की। और ये इसकी अगर आप देखो फिफ्थ या सिक्स लिस्टिंग है, बिटमार्ट, एफ टी एक्स, इसके अलावा Binance, बहुत सारी ऐसी ऐसी एक्सचेंजेस हैं और आगे और भी लिस्टिंग इस कॉइन की हो सकती हैं। तो अब कूकॉइन जो एक बड़ी एक्सचेंज है, ठीक है, उसके ऊपर लिस्ट होने जा रहा है जी एम एक्स कॉइन। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट थी।
आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और आगे जो अपडेट रहेंगे आपको मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, वहाँ सभी अपडेट आपको मिलते रहते हैं, तो उसको भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।